Hello students, welcome to MOS classes. आज हम एट्थ क्लास मैथ NCERT के चैप्टर नंबर थ्री की एक्सरसाइज 3.3 के क्वेश्चन नंबर सिक्स को सॉल्व करेंगे। सिक्स्थ क्वेश्चन में हमसे कहा गया है two adjacent angles of a parallelogram have equal measure. इसका यह मतलब है कि एक पैरेललोग्राम है जिसमें दो एडजेसेंट एंगल्स का इक्वल मेजर है। और उसके बाद हमसे कहा गया है find the measure of each of the angles of the parallelogram, यानी कि हमें इस पैरेललोग्राम के सभी एंगल्स पता करने हैं। यहां पर हमने पैरेललोग्राम एबीसीडी का रफ डायग्राम बनाया है। क्वेश्चन में हमसे कहा गया है कि इस पैरेललोग्राम के दो एडजेसेंट एंगल्स इक्वल हैं। अब ये दो एडजेसेंट एंगल्स, ये दो एंगल्स भी हो सकते हैं, ये दो एंगल्स भी हो सकते हैं, ये दो एंगल्स भी हो सकते हैं और ये दो एंगल्स भी हो सकते हैं। एडजेसेंट एंगल्स का मतलब होता है साथ वाले एंगल्स। तो यहां पर हम ये मान लेते हैं कि एंगल ए और एंगल बी, ये दो एडजेसेंट एंगल्स इक्वल हैं। तो यहां पर हम लिखेंगे let angle A is equal to x and angle B is equal to x, यानी कि हमने ये लेट कर लिया है कि एंगल ए भी x है और एंगल बी भी x है। आप चाहे तो यहाँ पर डायग्राम में इसे लिख भी सकते हैं कि एंगल ए भी x है और एंगल बी भी x है। हम जानते हैं स्टूडेंट्स कि एक पैरेललोग्राम के एडजेसेंट एंगल्स सप्लीमेंट्री होते हैं, यानी कि पैरेललोग्राम के एडजेसेंट एंगल्स का सम 180 डिग्री के इक्वल होता है। तो एंगल ए और एंगल बी का सम 180 डिग्री के इक्वल होगा, क्योंकि ये दोनों एंगल्स पैरेललोग्राम के एडजेसेंट एंगल्स हैं। तो यहां पर हम लिखेंगे angle A plus angle B is equal to 180 degree और इसका रीजन हम लिखेंगे adjacent angles of a parallelogram are supplementary, यानी कि पैरेललोग्राम के एडजेसेंट एंगल्स सप्लीमेंट्री होते हैं, इनका सम 180 डिग्री के इक्वल होता है। एंगल ए की जगह यहां पर हम लिखेंगे x, क्योंकि एंगल ए को हमने लेट किया था x, ये प्लस का साइन एज इट इज आएगा। एंगल बी की जगह यहां पर हम लिखेंगे x, क्योंकि एंगल बी को हमने लेट किया था x, इज इक्वल टू का साइन यहां पर एज इट इज आएगा, 180 डिग्री भी यहां पर एज इट इज आ जाएगा। याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि क्वेश्चन में हमसे ये कहा गया है कि ये दो एडजेसेंट एंगल्स आपस में इक्वल है, तो अगर एंगल ए एक्स है तो एंगल बी भी एक्स ही होगा।
और जब आप x और x को ऐड करेंगे तो आपको मिलेगा 2x तो यहाँ पर आप लिखेंगे 2x ये इज इक्वल टू का साइन यहाँ पर एज इट इज आएगा और 180 डिग्री भी एज इट इज आ जाएगा। अब हमें तो x की वैल्यू फाइंड करनी है तो x यहाँ पर एज इट इज आ जाएगा इज इक्वल टू का साइन भी एज इट इज आएगा 180 डिग्री भी अपनी जगह पर रहेगा। अब यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स कि 2x के साथ मल्टीप्लाई में है तो जब हम इस 2 को राइट हैंड साइड में लेकर आएँगे तो यहाँ पर आकर ये 2 डिवाइड में आ जाएगा। अब देखिए स्टूडेंट्स 180 और 2 को आपस में सोल्व किया जा सकता है, क्योंकि ये दोनों नंबर्स 2 की टेबल में आते हैं तो हम इन दोनों नंबर्स को 2 से काटेंगे। अब देखिए 2 वन जा टू और यहाँ पर देखिए टू नाइन जा एटीन, ये ज़ीरो बचा, ये ज़ीरो यहाँ पर आ जाएगा। तो जब हमने 180 डिग्री को डिवाइड किया 2 से तो हमें मिला 90 डिग्री। तो x की वैल्यू हमें मिल गई है 90 डिग्री। अब एंगल A भी x है और एंगल B भी x है और x की वैल्यू हमें मिली है 90 डिग्री। तो यहाँ पर हम लिखेंगे angle A is equal to 90 degree, angle B is equal to 90 degree. अब हम एंगल C और एंगल D पता करेंगे। याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि पैरेललोग्राम में अपोजिट एंगल्स आपस में इक्वल होते हैं, तो एंगल A और एंगल C आपस में इक्वल होंगे और ऐसे ही एंगल B और एंगल D भी आपस में इक्वल होंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे angle C is equal to angle A और इसका रीजन हम लिखेंगे opposite angles of a parallelogram are equal, यानी कि पैरेललोग्राम के अपोजिट एंगल्स इक्वल होते हैं। एंगल ए की जगह यहाँ पर हम लिखेंगे 90 डिग्री, क्योंकि एंगल ए है 90 डिग्री, तो एंगल सी भी हमें मिल गया है 90 डिग्री। उसके बाद हम लिखेंगे angle D is equal to angle B और इसका रीजन हम लिखेंगे opposite angles of a parallelogram are equal. Angle B की जगह यहाँ पर हम लिखेंगे 90 डिग्री, क्योंकि एंगल बी है 90 डिग्री, तो एंगल डी भी हमें मिल गया है 90 डिग्री। तो इस पैरेललोग्राम के चारों एंगल्स 90 डिग्री के हैं, तो यहाँ पर हम लिखेंगे angle A is equal to 90 degree, angle B is equal to 90 degree, angle C is equal to 90 degree, angle D is equal to 90 degree. I hope students आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.